हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, welcome to MPS motivator. शिक्षा का ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपने घर पे रहकर अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं। आज हम लोग क्लास टेंथ का, जैसे हम लोग केमिस्ट्री का वीडियो हम बनाते हैं, जिसमें केमिस्ट्री के वीडियो में हमने क्लास टेंथ का जो चैप्टर नंबर टू था उसको हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है। और जो आपको यदि जो बच्चे इस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो पीछे वाले वीडियो को देख लेंगे और उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव लाएंगे अगले दिन। और आज हम क्लास टेंथ का जो दो चर वाले रैखिक समीकरण होते हैं उसमें का हमने पांच विधि होती है, जिसमें हमने पहला विधि विलोपन विधि बना बना दिए हैं, उस पर वीडियो बन चुका है, उस पर आप देख सकते हैं। और आज हम लोग बनाएंगे जिसका नाम है वज्र गुणन विधि। वज्र गुणन विधि आज हम लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में। और इस वीडियो में दो नंबर आपका निश्चित होने जा रहा है जो बिहार बोर्ड एग्जाम में ये आता है, जिसका नाम है वज्र गुणन विधि, जिसमें मैथ का यह दो नंबर का यह क्वेश्चन है जो आता है हर साल एग्जाम में। जैसे वज्र गुणन विधि क्या कहता है, जैसे कोई समीकरण होगा और उस समीकरण को हम सॉल्व करेंगे और उससे हम क्या करेंगे, x और y का मान निकालेंगे। तो जैसे आपको कोई सवाल दिया जाता है तो उस सवाल को पहले देखना है, पहले से परखना है कि यह सवाल हमसे होगा या नहीं होगा, है ना। तो देखिए इस सवाल को करने के लिए हम पहले एक विधि, एक फार्मूला आएंगे। जैसे हम आप मान लेते हैं एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया nine x minus five y बराबर फाइव और three x minus two y बराबर सिक्स। ओके, तो देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आया तो ये बनेगा सर कैसे, तो बनेगा कैसे, तो इसके लिए आपको समीकरण को जितना चीज होगा, जैसे समीकरण में दो चीज होती है, L H S and R H S. L H S की तरफ सारे चीज़ों को आप क्या करिए, कलेक्ट करिए और आर एच एस साइड में क्या कर दीजिए, जीरो कर दीजिए। ओके, तो देखिए हम ऐसे करते हैं इसको, nine x minus five y और ये प्लस है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। और हम इसको मान लेंगे समीकरण वन, कोई दिक्कत नहीं। सर इसको मानिए three x minus two y minus six equal to zero, sir इसको मान लीजिए टू, कोई दिक्कत। हमने माना क्या, देखिए पहले कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन हो सकता है आपको ऐसे भी पूछा दिया या ऐसे भी पूछ दिया। तो वज्र गुणन विधि क्या कहेगा कि यदि समीकरण में सारा चीज को आप एक साइड लाइए और लास्ट में क्या कर दीजिए, आर एच एस साइड में जीरो कर दीजिए। ओके, देखिए यदि यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिएगा यहाँ तक तो हो गया। वज्र गुणन विधि कहता है कि एक फॉर्मूला आया जिसका नाम था x बटा B F minus C E बराबर y बटा C D minus A F बराबर वन बटा A E minus B D. Sir इतना तो फॉर्मूला आपने लिख दिया जो हमको समझ में नहीं आया। तो सर x बटा बी एफ माइनस सी बराबर y बटा सी डी माइनस एफ बराबर वन बटा A E minus B D. Sir इतना तो आप बता रहे हैं, लेकिन सर हमको इसमें नज़र ही नहीं आता कि ए कौन है, बी कौन है, सी कौन है, डी कौन है, ई कौन है एंड एफ कौन है।
तो हम आपको यहाँ पे बाबू बताएंगे कि जैसे ही ये क्वेश्चन आ गया आपके बोर्ड एग्जाम में तो आप सॉल्व कैसे करोगे कि देखो बाबू, ए का मान शुरू में देखो, ए का मान नाइन, बी का मान माइनस फाइव, सी का मान माइनस फाइव, डी का मान थ्री, ई का मान माइनस टू, एफ का मान माइनस सिक्स। कोई दिक्कत? इतना में तो कोई दिक्कत नहीं होगा। ए का मान नाइन, बी का मान माइनस फाइव, सी का मान माइनस फाइव, डी का मान थ्री, ई का मान माइनस टू, एफ का मान माइनस सिक्स। सर हो गया, इतना में कोई दिक्कत नहीं है, हो गया। अब तो फॉर्मूला पे बता दीजिएगा, x, x किसको कहेंगे? X को तो निकालना है, y को तो निकालना है, एंड वन एक फार्मूला है। ओके आइए सर, x लिख लिए। सर b, b देखिए, b के क्या है? Minus five. सर f क्या है? F minus six, minus हो जाएगा। C, सर c का मान बताइए, c का माइनस फाइव, ई का मान बताइए, ई का मान माइनस टू, कोई दिक्कत? X बटा B F minus C, B F minus C हो गया। अब चलिए y बटा सी डी माइनस एफ करते हैं, y बटा C D minus F, A nine F minus six, okay बराबर वन बटा ए ई, ए ई, ए ई, देखिएगा ए का मान नाइन, ई का मान E E minus two and A E हो गया। बी डी चाहिए तो सर बी, बी क्या है आपके पास? माइनस फाइव, और डी, डी क्या है? डी आपका है थ्री, हो गया। चलिए x बटा बी एफ माइनस सी बराबर y बटा सी डी माइनस एफ बराबर वन बटा A E minus B D. Okay अब चला जाए, इसको सॉल्व किया जाए। X हो गया, नीचे देंगे माइनस फाइव में माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाता है? प्लस हो जाता है, तो फाइव सिक्स जा थर्टी, ठीक है। Minus five minus two plus हो जाएगा तो प्लस टेन हो जाएगा, तो माइनस टेन कर देंगे, कोई दिक्कत? माइनस माइनस प्लस होता है और प्लस माइनस क्या हो जाता है? माइनस हो जाता है, बराबर देंगे y बटा माइनस फाइव में थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, minus fifteen minus minus plus nine six जा फिफ्टी फोर। ओके फिर आइए वन बटा नाइन में माइनस टू से कर दीजिए माइनस एटीन और माइनस माइनस प्लस और फिफ्टीन, ठीक है। देखिए आगे x बटा थर्टी में से टेन को घटा दीजिए ट्वेंटी, y बटा फिफ्टी फोर में से फिर फिफ्टीन को घटाइए तो नाइन, नाइन हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, थर्टी नाइन हो गया। देखिए फिर वन बटा minus eighteen plus fifteen minus three हो गया। इतना तो सब आदमी कर सकते हैं। अब हमको निकालना है किसका वैल्यू, x का वैल्यू और y का वैल्यू, ठीक है। तो देखिए x का वैल्यू निकालिएगा तो एक बार ना x का तुलना एक संख्या के साथ, जिसको आप परिमेय संख्या कहते हैं, जिसको हम क्या किसके द्वारा सूचित करते हैं, p बटा q के द्वारा। P इसको कहेंगे और q इसको कहेंगे। यहाँ पे हम लोग को x और y का वैल्यू निकालना है, ठीक है।
तो जो, जो नंबर आपको जैसे दिया एक्स बटा ट्वेंटी और क्या ले लेंगे वन बटा माइनस थ्री। अब चलिए इसको कर दे सकते हैं, माइनस थ्री में एक्स से गुना करिए माइनस थ्री एक्स, ट्वेंटी में वन से ट्वेंटी, एक्स बराबर ट्वेंटी बटा माइनस थ्री, ठीक है। तो आ गया क्या आपका माइनस बीस बटा थ्री। और आप जानते हैं कि x का मान जो निकल गया, अब y का मान निकालेंगे तो क्या निकालेंगे, y बटा थर्टी नाइन और कि उधर क्या है वन बटा माइनस थ्री, तो इसको कर दीजिए माइनस थ्री वाई बराबर थर्टी नाइन, वाई बराबर थर्टी नाइन बटा माइनस थ्री, और इसको काट दीजिए, कितना बार में कट जाएगा, माइनस तेरह बार में कट जाएगा। ओके, अब चलिए x का मान आ गया आपका कितना माइनस ट्वेंटी बाई थ्री और y का मान आ गया माइनस थर्टीन। चलिए अब हम लोग देखेंगे कि जैसे x और y का मान हम लोगों ने निकाल लिया है और x y का मान अब हम इस समीकरण में रखेंगे और उसके किसके बराबर लाएंगे, जीरो के बराबर लाएंगे, ठीक है। जैसे आपका समीकरण क्या है nine x minus five y minus five बराबर जीरो और x का मान, तो चलिए नाइन इंटू
आराम से लिख दीजिए वहाँ एक्स का वैल्यू वाई का वैल्यू वहाँ ऊपर में लिख दीजिए।
एक्स का वैल्यू हो गया माइनस ट्वेंटी बाई थ्री और y का वैल्यू माइनस थर्टीन, ठीक है। चलिए x का वैल्यू निकाल, x के जगह पर रखिए कितना minus twenty by three, okay. चलिए माइनस क्या है फाइव वाई, तो माइनस फाइव वाई का वैल्यू क्या है माइनस थर्टीन, ठीक है, प्लस या माइनस माइनस फाइव बराबर आपको लाना है जीरो, ठीक है। चलिए इसको थ्री थ्री जा क्या हो जाता है नाइन, कट गया। चलिए माइनस ट्वेंटी में थ्री से मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटी, और देखिएगा यहाँ माइनस माइनस क्या होता है प्लस थर्टीन फाइव जा sixty five minus five equal to zero, okay. चलिए बताइएगा सिक्सटी फाइव में से फाइव जाएगा तो क्या हो जाएगा सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। और आप जानते हैं प्लस सिक्सटी माइनस सिक्सटी क्या होता है जीरो, तो ठीक है। तो देखिए जीरो आ गया, प्रूव हो गया। तो मतलब क्या है कि जो आपका x का मान और y का मान आया हुआ क्या है सही है। तो एग्जाम में अगर समय बचे तो आप ये तो विधि मिलता ही है, क्वेश्चन एक फार्मूला है जिसको आप कहते हैं x बटा बी एफ माइनस सी बराबर y बटा सी डी माइनस ए बराबर वन बटा ए माइनस बी डी, इस पर बना लीजिएगा। और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है जो एग्जाम के लिए आता है। जैसे एक का नाम है विलोपन, जो वीडियो बन चुका है ये देख सकते हैं आप, और विलोपन विधि, और अभी हम जस्ट आपको बता दिए वज्र गुणन विधि, जो दोनों विधि हर साल एग्जाम में आता है। दो नंबर में यह क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये दोनों विधि आपको इस इस चैनल पे अवेलेबल हो चुका है जो आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक तो देख लिए। अगर कभी भी ऐसा आपको डाउट हो कि सर एक्स वाई तो हम निकाल लिए लेकिन हमें डाउट है कि ये सही है या गलत, तो डाउट को क्लियर करने के लिए क्या करिएगा, एक बार समीकरण में एक्स वाई का मान रखिएगा और समीकरण में जो आर एच एस साइड तरफ होगा अगर वह चला आए तो समझ जाइएगा कि आपका एक्स और वाई का मान क्या है, सही है। तो हम आपको एक क्वेश्चन देंगे जो आप बनाइएगा और जो कमेंट में आप बताइएगा कि एक्स और वाई का मान कितना आया। तो जो क्वेश्चन आप लिख सकते हैं six x plus five y बराबर five, three x plus nine y बराबर सिक्स, ठीक है। तो फिर हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे।
Maths के वैसे कॉन्सेप्ट के साथ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और इसके लिए आप मेरे इस चैनल पे यदि नए हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। धन्यवाद।